निवसकार दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Pentafold D.S.R. Capsule के बारे में बात करेंगे Pentafold D.S.R. Capsule के क्या यूज हैं, क्या साइड इफेक्ट हैं, क्या इसकंदर composition पाया जाता है, किस किस condition में Pentafold D.S.R. Capsule का इस्तमाल किया जा सकता है, यह सारी जानकारी मैं आपको इस थे निसके बीडियो के माध्यम से देने वाल हूं दोस्तों पेंटःजु का पूरा एक क्बी होता है पक्त करते हैं यसमें इंग्रीडियिन की कौन-कौन से इंग्रीडियन पैन पाजाते है इंग्रियण की बात करें तो Pentaprozol Sodium IP जो की Indian Pharmacopia के according 40 mg दूसरे इंग्रियण की बात करें तो Donperidon IP जो की Indian Pharmacopia के according 30 mg इसकी अंदर ये दो तरह के इंग्रिडियण पाजाते हैं जोस्तो बात करते हैं इसके यूजस के बारे में Pentafol DSR capsule को किस-किस condition में استعمال किया जाता है तो इसकी استعمال की बात करें तो यदि आपको Gastrofagal Reflex Disease की समस्या है तो उस condition में भी आप इसका استعمال कर सकते हैं या आपको Acid Reflex की condition में भी आप इसका استعمال कर सकते हैं यदि आपके stomach के अंदर acid की मात्रा बढ़ जाती है उस कंडिश्टिन में भी आप इसका इस्तामाल कर सकते हैं, पैप्टिक अल्सर की कंडिशक्री सिकायत में भी कर सकते हैं, बात करते हैं न अल GGOP ना में इस कंडिशन में विल्जा इसका की जाता है। की बात करें तो एक कैपसुल का रोज एक इस्तमाल किया जा सकता है तोस्तों निहार रोज एक कैपसुल आप ताजा पानी के साथ इस्तमाल कर सकते हैं बात करते हैं इसके इस्तमाल करने से क्या क्या साइड इफेक्ट आपको देखने मिल सकते हैं साइड इफेक्ट की बात करे से आपको चक्कनानी की सिकायत हो सकती है अनिद्रा की सिकायत हो सकती है सिरद्रत की सिकायत हो सकती है दस्त की सिकायत हो सकती है यह सारे इडिकेट करता है लीफोर्ट कंपेनी का प्रोड़ेट है इस कैप्सुल का इस्तमाल करने से पहले एक बार अपनी डॉक्टर से कंसर्ट जरूर कर लें उसके बाद ही इस कैप्सुल का इस्तमाल करें धन्यवाद दोस्तों